जिस टॉपिक के लिए आप बोलते हो उसी टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो देखने को मिल जाती है। अब आपका काम तो हमने कर दिया, हमारा काम आपने करना है चैनल को सब्सक्राइब करने का एंड वीडियो को लाइक करने का, क्योंकि हमने एक लाख की फैमिली कंप्लीट करनी है और वो आपकी हेल्प से ही पूरी होगी। आज हमारे पास है Realme 11 Pro Plus 5G smartphone. इस फोन में आपको 200 एमपी का कैमरा मिलता है विद OIS के साथ और इस फोन में आपको Realme UI 4.0 भी आउट ऑफ the box देखने को मिलेगा। जब से मैंने इस फोन को लिया, अच्छे से टेस्ट किया और मुझे इस फोन में काफी सारे hidden feature and tips and tricks देखने को मिले हैं, जैसे कि कैमरा के अराउंड रिंग लाइट का इफेक्ट, हाइपर विजन का feature, colour customization, Realme dialer, Realme message application वगैरह वगैरह और भी काफी सारे हिडन फीचर आपको इस फोन में देखने को मिलते हैं। तो अगर आप लोग Realme 11 Pro Plus लेने की सोच रहे हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक वॉच करना। आज की इस वीडियो में इसी फोन के हिडन फीचर एंड कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बताने वाला हूं, जिनको अगर आप लोग अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में यूज करोगे तो आपका फोन यूज करने का जो एक्सपीरियंस है और भी एनहांस होगा। आपको लगेगा कि भाई आपने अपने फोन के ऊपर पैसे खर्च किए हैं, वो आप लोग वसूल कर रहे हो। तो चलो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को भी लाइक कर दो। सबसे पहले फीचर की बात करें तो इस फोन में आपको कीबोर्ड माउस का सपोर्ट मिलता है। ओटीजी से आपने अपने कीबोर्ड और माउस को कनेक्ट कर लेना है एंड उसके बाद अगर आप लोग देखोगे तो मैं यहाँ पर पूरे फोन को अपने माउस से कंट्रोल कर रहा हूँ। जितने भी आपके जेस्चर है माउस के ऊपर चल रहे हैं, स्क्रोलिंग करना है, सब कुछ अपने माउस से मैं अपने फोन को कंट्रोल कर रहा हूं। तो आप लोग इस फोन में कीबोर्ड माउस को भी यूज कर सकते हो। अगले फीचर की बात करें तो वो आपको मिलेगा वॉलपेपर सेक्शन में। वेल यहाँ पर आपको लाइव वॉलपेपर का सपोर्ट तो मिलता है और भी काफी सारे स्टैटिक वॉलपेपर देखने को मिल जाएंगे, लेकिन ऊपर आप लोगों को इन्वेंटिव वॉलपेपर देखने को मिलेगा। इसको यूज करके आप लोग अपने वॉलपेपर इस फोन में क्रिएट कर सकते हो। यहां पर आप लोगों को गैलरी का ऑप्शन, कैमरा का ऑप्शन मिलता है। मैं आपके सामने यहां पर एक पिक्चर जो है वो क्लिक करता हूं। ये पिक्चर मैंने क्लिक की। अब इस पिक्चर में से जितने भी कलर्स हैं ये खुद खुद अपना फोन का एआई डिटेक्ट करेगा एंड एक नए वॉलपेपर हमारे लिए क्रिएट करके दे देगा। अगर आप लोग यहां पर देखें तो काफी सारे वॉलपेपर आपको देखने को मिल जाएंगे, स्टैटिक मिनिमल वॉलपेपर भी हैं एंड इनको आप लोग अपनी होम स्क्रीन, लॉक स्क्रीन दोनों को ऊपर यूज कर सकते हो, जो देखने में काफी अच्छे लगते हैं और एक प्रीमियम फीचर आपको इस फोन में ये मिलता है। बाकी अगर आपने Realme 11 Pro Plus ले लिया है और इसमें आपको बहुत सारे एड्स देखने को मिल रहे हैं सिस्टम लॉन्चर में या आपके पूरे सिस्टम यूआई में, तो उसका एक सिंपल सॉल्यूशन है, सेटिंग ओपन करो, ऊपर सर्च बार में आपने सर्च करना है गेट एंड सबसे ऊपर गेट रिकमेंडेशन आएगा, इसको सिंपली आप लोगों ने ऑफ कर देना। इसके बाद आपके 80% जो एड्स हैं वो यूआई के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेंगे, क्लीन एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा। बाकी अगर और भी एड्स आपको देखने को मिले तो आपने होम स्क्रीन लॉक स्क्रीन का सेक्शन ओपन करके होम स्क्रीन डोर में जाकर के जितने भी फीचर ऑन है इन सबको आपने ऑफ कर देना है। इसके बाद आपको आपके फोन में जो एड्स हैं वो देखने को नहीं मिलेगी, क्लीन एक्सपीरियंस आपको आपके फोन का मिलेगा। इस फोन में जितने भी आइकन पैक्स हैं इन सबको आप लोग कस्टमाइज कर सकते हो एंड मटेरियल आइकन का सपोर्ट भी आपको इस फोन में देखने को मिलता है। इसके लिए सिंपली अपनी स्क्रीन को पिंच करना है, सेकंड नंबर के ऊपर आइकन मिलेगा, इसमें आप लोग पूरे आइकन को पैक को कस्टमाइज कर सकते हो, ऐप के साइज को कम ज्यादा कर सकते हो एंड जो भी आपके आइकन पैक्स है उनको भी आप लोग छोटा बड़ा कर सकते हो। बाकी कस्टम सेक्शन में थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहां पर आप लोगों को अडेप्ट सिस्टम कलर का फीचर मिलेगा।
इसको सिंपली ऑन करके आपने अप्लाई करना है। उसके बाद आपके जितनी भी आइकन पैक्स हैं ये सभी आप लोगों को मटेरियल आइकन में देखने को मिल जाएंगे, जो देखने में प्रीमियम लगते हैं। इस फोन में अगर आपने ऐप ड्रॉर को बंद करना है या ऑन करना है तो इसके लिए आपने अपनी स्क्रीन को पिंच करना है। सबसे लास्ट में मोर का सेक्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करो। सबसे ऊपर आपको होम स्क्रीन मोड देखने को मिलेगा। इसमें आप लोगों को दो फीचर मिलते हैं, एक रहा स्टैंडर्ड मोड, एक रहा ड्रॉर मोड। जो आपको पसंद हो वो आप लोग यूज कर लें। बाकी अगर आप लोगों ने इस फोन में जो शेल्फ है उसको एनेबल करना है तो यहाँ पर swipe down to home screen में आपको shelf global search notification drawer देखने को मिल जाएगा। जो आपको अच्छा लगे, जो आपके यूजर्स के ऊपर हो वो आप लोग सेट कर सकते हो। बाकी यहाँ पर क्लॉक स्टाइल को चेंज करने का फीचर भी देखने को मिल जाता है। आप लोग अपनी लॉक स्क्रीन की जो क्लॉक स्टाइल है उसको हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों तरीके से कर सकते हो। और भी कस्टमाइजेशन के फीचर आपको इस सेक्शन में देखने को मिल जाएंगे। इस फोन में अगर आपने ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को एनेबल करना है, फॉन्ट स्टाइल को चेंज करना है एंड पूरे फोन को कस्टमाइज करना है तो इसके लिए सेटिंग ओपन करो। यहां पर आपको वॉलपेपर स्टाइल का सेक्शन मिलेगा, यहां से आप लोग वॉलपेपर चेंज कर सकते हो, एओडी अपने फोन में लगा सकते हो, कस्टमाइज कर सकते हो एंड काफी सारी प्री इंस्टॉल्ड एओडी आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगी। कॉन्टेक्चुअल फोन में आप लोगों को यहां पर music playback, trips and food delivery की इंफॉर्मेशन के जो फीचर्स हैं वो भी देखने को मिल जाते हैं। एंड अगर आपने फॉन्ट चेंज करने तो यहाँ पर फॉन्ट्स को चेंज करने का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग अपने जो कस्टम फॉन्ट है उनको भी लगा सकते हो। बाकी आइकन पैक्स चेंज करने ये फीचर आपको बाहर भी देखने को मिल जाता है। कलर्स चेंज करने पूरे यूआई के वो आप लोग यहाँ से कर सकते हो। क्विक सेटिंग पैनल के आप शेप चेंज करनी है वो आप लोग यहाँ से कर सकते हो। फिंगरप्रिंट एनिमेशन के स्टाइल चेंज करने हैं वो भी आप लोग यहाँ से कर पाओगे। साथ में एज लाइटिंग का फीचर अगर आप अपने फोन में एनेबल करना है कि आपको कॉलिंग के ऊपर भी काम करे एंड आपकी मैसेज के ऊपर भी काम करे तो सिंपली आप लोगों ने ऑल्सो अप्लाइंग इनकमिंग कॉल के ऊपर इसको एनेबल करके देना है। एंड यहाँ पर आपको थ्री कलर जो है वो प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाएंगे, जो आपको पसंद हो वो आप लोग यहाँ पर रख सकते हो। तो इस सेक्शन से आप लोग अपने पूरे फोन को कस्टमाइज कर पाओगे। आप सब लोग देख रहे होंगे कि मैंने कैमरा के अराउंड यहाँ पर रिंग लाइट का इफेक्ट एनेबल किया। अब आप इसको अपने फोन में कैसे एनेबल कर सकते हो, इसके लिए आप लोगों को एक ऐप जो है अपने फोन में इंस्टॉल करनी होगी। इसका नाम आपको रिंग रिंग देखने को मिलता है। इस ऐप को मैं अपने Telegram चैनल पर शेयर कर दूंगा, वहां से आप लोग जाकर इसको डाउनलोड करके यूज कर लेना। सिंपली आप लोगों ने ऐप इंस्टॉल करनी है, इसको ओपन करो। इस सबसे पहले इसको फीचर को एनेबल करो एंड यहां से आप लोग इसको एडजस्ट कर सकते हो। कलर चेंज करने हैं वो आप लोग यहां से अपने कलर सेट कर सकते हो, किस बैटरी के ऊपर आपको कैसा कलर चाहिए। बाकी ये आपकी लॉक स्क्रीन, होम स्क्रीन सबके ऊपर काम करेगा और देखने में काफी अच्छा भी लगता है। तो इस तरीके से आप लोग इस फोन में जो रिंग लाइट का इफेक्ट है कैमरा के अराउंड वो एनेबल कर पाओगे और ये बैटरी को भी इंडिकेट करता है। अगर आप लोग इस फोन में गाने सुनते हो, कंटेंट वॉच करते हो और जो भी साउंड एक्सपीरियंस और को और भी एनहांस करना है तो इस फोन में आपको डॉल्बी एटॉम्स का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। एनेबल करने के लिए सेटिंग में जाओ, साउंड एंड वाइब्रेशन में थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे, यहाँ पर डॉल्बी एटॉम्स का फीचर है, इसको सिंपली आप लोगों ने ऑन कर देना है। एंड यहाँ पर आप लोगों को काफी सारे सिनेरियो देखने को मिल जाएंगे। अगर आप लोग गेम खेलो तो गेम वाला चेक करें, जिससे कि आपका sound experience, content watching experience और भी एनहांस हो जाएगा। इस फोन में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। उसको अगर आप लोगों ने चेंज करना है तो सिंपली अपने फोन की सेटिंग ओपन करो, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का सेक्शन ओपन करो, यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको स्क्रीन रिफ्रेश रेट का फीचर देखने को मिल जाएगा। ऑटो हाई स्टैंडर्ड देखने को मिल जाएंगे। हाई आपको 120 हर्ट्ज मिलता है एंड स्टैंडर्ड आप लोगों को 60 हर्ट्ज देखने को मिलेगा। जो आपको पसंद हो वो आप लोग यहाँ पर यूज कर लें। बाकी अगर आपने डिस्प्ले कलर को और एनहांस करना है तो यहाँ पर आपको वीडियो कलर एनहांस का फीचर मिल जाएगा। इसको एनेबल करोगे तो जब भी आप लोग अपने फोन में कोई भी कंटेंट वॉच करोगे, मूवी देखोगे या कोई भी कंटेंट देख रहे हो, उससे आपके स्क्रीन के कलर्स आपको हल्के से ब्राइट देखने को मिलेंगे, जो फीचर मुझे काफी यूजफुल लगा। बाकी इस फोन में आप लोगों को अडेप्टिव स्लीप का फीचर भी देखने को मिल जाता है। इस फीचर को आपने सिंपली एनेबल करना है एंड अगर आप लोग अपने फोन की स्क्रीन की तरफ देखते रहोगे तो आपके फोन की स्क्रीन कभी भी ऑफ नहीं होगी। जैसे आपने अपने फोन की स्क्रीन को साइड में रख दिया, आपका फोन ऑटोमेटिकली स्लीप मोड में चला जाएगा। जब तक आप अपने फोन को टच नहीं करते आपके फोन की स्क्रीन ऑन नहीं होगी। मुझे ये फीचर बैटरी ड्रेनिंग को रोकने के लिए काफी यूजफुल लगा। इस फीचर की हेल्प से अगर आप लोग अनवांटेड अपने फोन को कहीं रोक कर छोड़ चले जाते हो तो आपके फोन की जो बैटरी है वो ज्यादा ड्रेन नहीं होगी, ऑटोमेटिकली आपके फोन की जो स्क्रीन है वो ऑफ हो जाएगी। इस फोन में आपको स्मार्ट नोटिफिकेशन हाइडिंग का फीचर भी देखने को मिलेगा। सेटिंग में जाओ, नोटिफिकेशन स्टेटस बार में ये फीचर आपको देखने को मिलता है। जैसे आप लोग इस फीचर को एनेबल करोगे, ये फीचर आपके जो फेस कैमरा है या आपका जो फेस आईडी उसको एनरोल करने को बोलता है। आप लोगों ने यहाँ पर अपने कैमरा को एनरोल करना है, अपने फेस आईडी लगानी है। उसके बाद जो भी आप, आप सिलेक्ट करोगे, अगर आपके सिवाय कोई बंदा उस ऐप को यूज करे, कोई नोटिफिकेशन उस ऐप के ऊपर आती है, आपके सिवाय कोई बंदा उस ऐप को देख रहा होगा तो आपका जो ऐप है वो ओपन नहीं होगा, जिससे आपको जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो किसी तीसरे बंदे के पास नहीं जाएगी। अगर आप लोग अपने फोन को देख रहे हो, उस ऐप को देख रहे हो, तो आपका फ्रंट कैमरा डिटेक्ट कर लेगा और ऑटोमेटिकली उस ऐप को ओपन करके दे देगा। तो ये फीचर प्राइवेसी के लिए काफी यूजफुल है। बाकी इस फोन में अगर आपने गलती से कोई भी ऐप डिलीट कर दी, अब आपने उस ऐप को वापस से लाना है, तो ये फीचर भी आपको इसी फोन में देखने को मिलता है। सेटिंग में ऐप का सेक्शन ओपन करो, रिकवर सिस्टम ऐप का फीचर मिल जाएगा। जो ऐप आपने यहां पर डिलीट की होगी उसको आप लोग इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करके वापस से अपने फोन में ला सकते हो। इस फोन में आपको 200 एमपी का मेन कैमरा देखने को मिलता है, लेकिन काफी सारे लोगों को नहीं पता होगा कि भाई 200 एमपी से फोटो कैसे क्लिक करना है। तो आपने हाई रेजोल्यूशन मोड के ऊपर आना है, ऊपर आप लोगों को यहाँ पर 200 एमपी देखने को मिलेगा। इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक रहा यहाँ पर 50 एमपी का एंड एक 200 एमपी का। जिससे भी आपने यहाँ पर फोटो कैप्चर करना है उसको सिलेक्ट करो एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पर पिक्चर क्लिक कर सकते हो, जिससे कि आपकी क्लियर पिक्चर जो है वो 200 एमपी से रिकॉर्ड होगी। बाकी अगर आपने इस फोन में जो आप वाटरमार्क है उसको एनेबल करना है तो सेटिंग का सेक्शन ओपन करो, सबसे ऊपर आपको वाटरमार्क मिलेगी, एक रही जनरल और एक रही कस्टम, जो आप लोग अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज कर पाओगे एंड काफी सारे इंटरेस्टिंग फीचर भी आप लोगों को वाटरमार्क सेक्शन में देखने को मिल जाते हैं। इस फोन में अगर आपने स्क्रीन लॉक लगाना है तो इसके लिए आपने अपने फोन की सेटिंग ओपन करनी है। यहाँ पर आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का सेक्शन मिलेगा, इसको ओपन करो। यहाँ पर आप लॉक स्क्रीन लगा सकते हो, फिंगरप्रिंट लगा सकते हो, फेस अनलॉक लगा सकते हो एंड प्राइवेसी पासवर्ड आप लोग इसी सेक्शन में एक ही जगह से लगा पाओगे। बाकी अगर आपने इस फोन में बैटरी ड्रेनिंग को रोकने के लिए पावर सेविंग मोड या सुपर पावर सेविंग मोड को यूज करना है तो सेटिंग में बैटरी का सेक्शन ओपन करो, यहाँ पर आप लोगों को पावर सेविंग मोड देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर आपको सुपर पावर सेविंग मोड देखने को मिल जाएगा।
जो आपको यूज करना है वो आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हो। और भी यहाँ पर इनको कस्टमाइज करने के फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड Realme ने यहाँ पर बैटरी हेल्थ का फीचर भी ऐड कर दिया है इस फोन में, जो मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगा। आपकी बैटरी कैपेसिटी यहाँ बता देता है कितनी है, पूरी बैटरी हंड्रेड परसेंट है। बैटरी बूस्टर आपको देखने को मिल जाएगा, वॉइस चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिलता है। लेकिन ये आपको जो बैटरी हेल्थ का फीचर देखने को मिला, ये नया Realme ने इंट्रोड्यूस किया है। बाकी मोर सेटिंग में परफॉर्मेंस मोड और भी यहाँ पर बैटरी ड्रेनिंग को रोकने के जो फीचर्स हैं वो आपको इस फोन में देखने को मिलते हैं। लेकिन जो बैटरी हेल्थ का फीचर है भाई बिल्कुल नया है एंड एक यूनिक फीचर है, जिससे कि आपको आईफोन की तरह अपने फोन में पता लग जाएगा कि आपके फोन की बैटरी हेल्थ कितना है। अगर आप लोग इस फोन में यूट्यूब की वीडियो को बैकग्राउंड में प्ले करना चाहते हो बिना किसी थर्ड पार्टी ऐप से, जैसे कि मैं आपके सामने यहाँ पर वीडियो को प्ले करता हूँ, ये देखिए मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर आवाज़ सुनने को मिल रही है कि नहीं मिल रही। वीडियो मैंने प्ले कर दी एंड यहाँ पर आपने इस तरीके फीचर को साइड से निकालना है। बैकग्राउंड स्ट्रीम को ऑन करो, इस फीचर के ऊपर सिंपली आपने क्लिक करना है एंड थोड़ा सा टाइम लगेगा, यहाँ पर कुछ सेटिंग बोलेगा, टर्न ऑन कर दो। उसके बाद वीडियो हट गई एंड बैकग्राउंड में जो आवाज़ है वो भी आपको सुनने को मिल रही होगी, आप लोग सुनना। तो वीडियो बैकग्राउंड में चली है एंड इस फीचर को अगर आपने एनेबल करना है अपने फोन में तो इसके लिए सिंपली आपने अपने फोन की सेटिंग जो है इसको ओपन करो एंड यहाँ पर आपको स्पेशल फीचर का सेक्शन मिलेगा। स्मार्ट साइड बार को सिंपली आप लोगों ने ओपन कर देना है। इसके अंदर आप लोगों को बैकग्राउंड स्ट्रीम का फीचर देखने को मिल सकता है। अगर आपने भी ये फोन ले लिया, अब परेशान हो भाई इस फोन को स्विच ऑफ कैसे करें, जैसे ही पावर बटन के ऊपर होल्ड एंड प्रेस करते हैं भाई यहाँ पर जो गूगल असिस्टेंट ओपन हो जाता है। ये फोन पावर ऑफ कैसे होगा, इसके लिए आप लोगों ने अपने power button and volume up button को एक साथ प्रेस करना है, जिससे कि आप लोग देखिए यहाँ पर मेरी जो पावर मेन्यू की स्क्रीन है वो आ गई। लेकिन अगर आपने इसको चेंज करना है कि आपका पावर बटन को प्रेस करके पावर ऑफ हो, इसके लिए अपने फोन की सेटिंग ओपन करो, एडिशनल सेटिंग में जाओ, यहाँ पर आपको पावर बटन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको voice assistant and power menu देखने को मिलेगा। आपने पावर मेन्यू को चूज करना है। अब जब भी आप लोग अपने पावर बटन को प्रेस करोगे आपको पावर मेन्यू ही देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से आप लोग इस फोन को पावर ऑफ कर सकते हो। इस फोन में आपको आठ जीबी की रैम देखने को मिलती है। अगर मैं आपको यहाँ पर चेक करवाऊं तो आप देखिए आपको आठ जीबी की रैम इस फोन में देखने को मिलती है, लेकिन प्लस चार जीबी भी देखने को मिलता है। तो इस फोन में आपको रैम एक्सपेंशन का फीचर भी देखने को मिलेगा। अगर आपने भी अपने फोन को बारह जीबी करना है आठ जीबी से, तो अबाउट डिवाइस ओपन करो, यहाँ पर रैम के ऊपर आपको रैम एक्सपेंशन का फीचर मिलेगा। इस फीचर को सिंपली आप लोगों ने ऑन कर देना। यहाँ पर आप लोग आठ जीबी तक अपनी रैम को एक्सपेंड कर सकते हो और मुझे ये फीचर काफी इंटरेस्टिंग लगा। ये सब करने के बाद एक बार अपने फोन को आपने रीस्टार्ट कर लेना है, उसके बाद आपके आठ जीबी रैम जो वो सोलह जीबी में कन्वर्ट हो जाएगी। अगर आप इस फोन को अपडेट करना चाहते हो एंड जितनी भी सिस्टम ऐप्स है इनको भी आपने अपडेट करना है, तो फोन को अपडेट करना तो आसान है। सेटिंग में जाओ, अबाउट डिवाइस का सेक्शन मिलेगा, इसको ओपन करके Realme UI पर क्लिक करो। यहां पर जो भी अपडेट आया होगा वो आप लोग यहां से डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन सिस्टम ऐप को अपडेट करने में कोई भी फीचर देखने को नहीं मिलता, लेकिन उसका भी जुगाड़ है।
उसके लिए आपने Telegram डाउनलोड कर लेना है, यहाँ पर इस चैनल को जाकर के आपने ज्वाइन करना है। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा। यहाँ पर सभी सिस्टम ऐप्स के अपडेट आपको देखने को मिल जाते हैं, तो आप लोग यहाँ से सिस्टम ऐप्स को अपडेट कर सकते हो। अब इस फोन में आपको Realme के official dialer application and official message application देखने को मिल रही होगी और ये दोनों प्रॉपर तरीके से काम भी करते हैं। मैंने इनको ट्राई भी किया है, लेकिन जब ये phone out of the box आया था तो यहाँ पर गूगल डायलर एंड गूगल की मैसेज एप्लीकेशन थी, मैंने कैसे रिप्लेस किया। तो Realme डायलर को आपने सिंपली डाउनलोड करना है, ये आप लोगों को इस Telegram चैनल के ऊपर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर फाइल सेक्शन में एक एपीके देखने को मिल जाएगी ऑफिशियल डायलर के नाम से, जो कि ये रही। इसको आप लोगों ने सिंपली डाउनलोड करके अपने फोन में इंस्टॉल कर लेना है एंड उसके बाद मैसेज एप्लीकेशन आपको आउट ऑफ द बॉक्स ही देखने को मिलेगी। इन दोनों को इंस्टॉल करने के बाद गूगल डायलर की एप्लीकेशन को आपने डिसेबल कर देना है एंड उसके बाद आप लोग अपने फोन में Realme डायलर को बिना किसी दिक्कत से यूज कर सकते हो। कॉल रिकॉर्डिंग भी इसमें आप लोग कर पाओगे। इस फोन में अगर आपने किसी भी ऐप की फ्लेक्सिबल विंडो क्रिएट करनी है तो सिंपली आपने उस ऐप को रिसेंट सेक्शन में ओपन करना है। जैसे कि मेरे पास रहा ये रहा Telegram, इसकी फ्लेक्सिबल विंडो मैंने क्रिएट करनी है। ऊपर थ्री डॉट मिलेंगे, इनके ऊपर क्लिक करो, यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन मिलेगा। इस तरीके की फ्लोटिंग विंडो आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ से ये थोड़ी बड़ी हो जाएगी, इसको अगर आपने चेंज करना है, साइज चेंज करना है, ऊपर नीचे करना है, तो आप लोग इसके ऊपर होल्ड एंड टैप करके इसको ऊपर नीचे कर सकते हो। जो फीचर मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगा मल्टीटास्किंग के लिए। इस फोन में अगर आपने कुछ इस तरीके के थ्री डी विजिट अपनी होम स्क्रीन या लॉक स्क्रीन के ऊपर लगाने हैं तो ये करना भी बहुत आसान है। सिंपली स्क्रीन को पिंच करो, ऊपर आपको प्लस का बटन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करो। काफी सारे ऐप्स यहाँ पर सपोर्टेड मिलेंगे, स्टेप ट्रैकर का विजिट, रिकॉर्डर का widget, weather, popular apps, sports, notes, clock, phone manager, काफी सारे विजिट आपको देखने को मिल जाएंगे। जो आपको पसंद हो उसको आप लोग अपनी होम स्क्रीन, लॉक स्क्रीन के ऊपर लगा सकते हो एंड इसको यूज करना भी काफी आसान है। तो फाइनली दोस्तों ये थे Realme 11 Pro Plus 5G के hidden feature and tips and tricks जो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करो एंड चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हमें एक लाख की फैमिली जल्दी से कंप्लीट करनी है। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।